Hi everyone, welcome to my channel. यहाँ पर आप हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसी तरह रीडिंग सुनते रहिए गाइज़। यहाँ पर आज की रीडिंग है कि देख रहे हैं कि आपके लिए कौन से ऐसे देवी देवता हैं जो आपको support कर रहे हैं, आपको ब्लेस कर रहे हैं और आपसे क्या बोल रहे हैं करने के लिए। यहाँ पर आज की रीडिंग है कि कौन से ऐसे देवी देवता हैं जो आपको ब्लेस करें। यहाँ पे रेड ऑप्शन है, यहाँ पे येलो है, यहाँ पे पिंक है। जो भी फ्लावर आपको दिल से अच्छा लगता है गाइस चुनिए। फिर हम रीडिंग शुरू करेंगे कि आपके लिए कौन से ऐसे एक देवी देवता हैं जो आपको क्या कहना चाह रहे हैं। जिन्होंने रेड फ्लावर चुना था, देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है। यहाँ पे देखिए गाइज, सन, द सन का कार्ड आया, मेजर आरकाना से कार्ड आया है। यहाँ पे लक्ष्मी जी का कार्ड आया है। तो यानी आपकी जो जिन्होंने फर्स्ट ऑप्शन चुना था उनको लक्ष्मी जी कहना चाह रही हैं कि आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आ रहा है, साथ ही साथ आपकी लाइफ में सक्सेस आ रहा है। जो भी आपके जीवन में रुकावटें आ रही थी, जो भी तकलीफ़ें आ रही थी, जो भी तनाव आ रहा था, जो भी कठिनाइयाँ आ रही थी, जो भी ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे, वो सब दूर होने वाले हैं। आपकी लाइफ में आप किसी सच्चाई से रूबरू होंगे। आपके लाइफ में कुछ ऐसी सच्ची चीज़ें आएंगी गाइस जो आपको हिला कर रख देंगी, जो आपको आपके अंतर आत्मा को झकझोर देंगी। यानी कुछ अच्छी चीज़ें आएंगी, यानी पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ में आएंगी। और लक्ष्मी जी तो वैसे भी प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस, धन की देवी मानी जाती हैं। तो आपके लाइफ में वो सब चीज़ें आ रही हैं जो आप चाहते हैं, यानी धन का आना, प्यार का आना, स्नेह का आना, सहयोग का आना और सच्चाई को जाना, ये सब चीज़ आपकी लाइफ में गाइस लक्ष्मी माँ भेज रही हैं, जिसको आपको जानना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये सन का कार्ड आया है तो आपकी लाइफ में अबंडेंस, सुख समृद्धि बहुत तेज़ी से आने वाला है गाइस। और साथ ही साथ आपकी लाइफ में हैप्पीनेस और सुख समृद्धि, धन, सक्सेस ज़रूर से ज़रूर आ रहा है। और कुछ एक मुख्य सच्चाई आपके लाइफ में ज़रूर से आ रही है जो आप उसको समझेंगे, जानेंगे तो आपको ये ऐसा लगेगा कि हाँ ये बात सही है। कोई सच्चाई आपके लाइफ में इंटर कर रही है जिसको आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिन्होंने सेकंड ऑप्शन चुना था, देखते हैं क्या आपके लिए आता है गाइस।
यहाँ पे आया है गाइस the अग्नि अग्नि देवता। यहाँ पे अग्नि देवता का कार्ड आया है, यानी सेकंड ऑप्शन आप के लिए जो अग्नि देवता हैं उनके लिए आपके लिए मैसेज आया है कि आपके अंदर जो क्रोध है, सेकंड ऑप्शन जो क्रोध है, जो गुस्सा है, जो अग्नि है, जो ताप है, उसको कम करें। यानी आपके अंदर किसी बात को लेकर या किसी पर्सन से लेकर बहुत ज़्यादा दुश्मनी है, गुस्सा है, क्रोध है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि लेटिंग गो, छोड़ दो, गुस्से को छोड़ दो, तकलीफ़ों को, चिंताओं को, क्रोध को छोड़ दो। अगर किसी चीज़ को आपको ज़्यादा ही ब्रॉदर कर रही है, ज़्यादा ही परेशान कर रही है, ज़्यादा ही तकलीफ़ दे रही है, तो लेटिंग को लेटिंग गो कर दो, यानी छोड़ दो उस चिंताओं को, दुख को, तकलीफ़ को, और उस इंसान को भी छोड़ दो जो तुमको परेशान कर रहा है या क्रोध दिला दे रहा है या कुछ भी आपको उकसा रहा है। तो ऐसे इंसान को बिल्कुल उसके पास ही मत जाओ, बिल्कुल छोड़ दो, उससे एकदम दूर हो जाओ, तो तुम्हारी लाइफ जो है बहुत ही ज़्यादा बेटर हो जाए। जो सफ़र कर रहे हो, जो पेन झेल रहे हो, वो सब तुमसे दूर हो जाएगा और तुम्हारे लाइफ में क्या आएगा, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट आएगा, आध्यात्मिक विकास आएगा, प्यार आएगा, स्नेह आएगा। वो कब आएगा? जब तुम अपने गुस्से को, क्रोध को, अग्नि को, ताप को छोड़ोगे, तब तुम्हारा लाइफ जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहने वाला है। क्योंकि जो क्रोध की अग्नि होती है आग से भी ज़्यादा तेज़ जलाती है इंसान को। तो यहाँ पे आपके लिए अग्नि देवता ही आए हैं और यही आपके बोलते हैं ना, आपको ब्लेस भी कर रहे हैं अग्नि देवता। यहाँ पर एक और चीज़ आपसे कहना चाह रहे हैं गाइस कि आप अपने आप को पहचानने की कोशिश करो यहाँ पर, यानी अपने रिफ्लेक्शन को, अपने परछाई को पहचानने की कोशिश करोगे, अपने आप को जानने की कोशिश करोगे, तो तुम में वो स्पिरिचुअल ग्रोथ होगा, वो आध्यात्मिक विकास होगा जो तुमको विश्वास ही नहीं होगा कि मैं ही वही इंसान हूँ। यहाँ पे अधर में मत लटके रहो, यानी अपने लिए सही डिसीजन लो, सही चीज़ चुनो, अपने लिए सही रास्ता चुनोगे तो तुम बहुत ज़्यादा आगे जाओगे। चाहे वो कोई भी लाइफ हो, कोई भी जीवन हो, चाहे वो स्पिरिचुअल हो, चाहे वो फाइनेंस हो, चाहे वो आपकी लाइफ हो, उसमें ज़रूर ग्रो करोगे, डेवलपमेंट करोगे। जिन्होंने थर्ड ऑप्शन चुना था, देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है गाइस। पिंक फ्लावर, यहाँ पे आपके लिए आया है the moon, यानी सोम, यानी यहाँ पे आपके सोम भगवान के लिए, यानी चंद्र गॉड के लिए आपके लिए आया है कि चंद्रमा भगवान आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है गाइस। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आपका जो hundred and forty one percent आपकी लाइफ में जो मून है वो कमज़ोर है गाइस। थर्ड ऑप्शन फिर से सुनिए कि आपकी कुंडली में या आपके लग्न चार्ट में या आपका महादशा चल रही होगी चंद्रमा की या अंतर्दशा चल रही होगी, आप यहाँ पे खुद भी महसूस कर सकते हैं आप बहुत ही मेंटली परेशान हैं, बहुत ही चिंता है थर्ड ऑप्शन आपको। वो आपका फियर हो सकता है, एंजाइटी हो सकता है, कॉन्फ्लेक्स हो सकता है, या हो सकता है कि आप में बहुत ज़्यादा कोई अनचाहा डर हो, यानी आपके मन में अनाप शनाप भय आते हो कि ये हो जाएगा, मेरा करियर चलेगा कि नहीं चलेगा, मेरा अच्छा होगा कि नहीं होगा, यानी जो अनदेखा फियर होता है ना, वो आपके मन में कहीं ना कहीं चल रहा है। तो यहाँ पे मून भगवान बोल रहे हैं, यानी चंद्र भगवान बोल रहे हैं कि तुम इतने एंजाइटी में, इतने फियर में, इतने डिप्रेशन में, इतने कॉन्फ्लिक्ट्स में मत रहो, इतनी कठिनाइयाँ क्यों सह रहे हो तुम। उसको ठीक करने के भी बहुत उपाय हैं गाइज। यहाँ पे आपको सोम भगवान यानी मून आपसे कह रहे हैं कि तुम थोड़ा सा चाँद की चांदनी में थोड़ा टहलो, थोड़ा चाँद को देखकर थोड़ा प्रार्थना करो, हे चंद्र भगवान जो मेरे लाइफ में कष्ट आ रहे हैं उनको दूर कीजिए, अवश्य दूर होंगे। ये करके देखिए थर्ड ऑप्शन आप लोग। थोड़ा सा चंद्रमा के आ, को देखिए, उनसे प्रार्थना करिए कि मेरे लाइफ में जो भी डिप्रेशन है, एंजाइटी है, फियर है, कॉन्फ्लेक्स है, उसको दूर करिए, अवश्य दूर होगा गाइस। और सबसे पहली बात ये है कि आप थोड़ा आपके जो देव हैं चंद्रमा, उनको थोड़ा मजबूत करने की कोशिश करेंगे तो आपकी ये जो भी तकलीफ़ें आ रही हैं लाइफ में वो दूर हो जाएंगी। इतना आप करके देखिए थर्ड ऑप्शन। यही रीडिंग थी गाइज आपकी। अगर अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आपको भी रीडिंग करानी है या हस्तरेखा दिखाना है तो आप ज़रूर टीम से मेरे कांटेक्ट करिए। Thank you everyone.